नमस्कार दोस्तों, ब्रेक नूज में आपका स्वागात है, 1996 में संसद में अब हिश्वास प्रस्ताओं के दोरान अटल बिहारी बात पेजी ने एक ऐसा भाजण दिया जो बहुत ही एतिहासिक रहा जिसमें उन्होंने अपने त्याक पत्र को देने की बात भी कही थी हर्याना में हम हर्याना में जीते हैं हमने करनाटक में समर्थन प्राप्त किया है और यह ठीक है कि केरल में और तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशाली नहीं है मगर हमारा संगठन है अश्रिम बंगाल में भी हमें दस पर चस्ते थोड़ा कंगोट मिला हुआ है अगर आप वोट की बात करते हैं तो फिर दस परसंट पर दस परसंट वोट की बात करिए इस सदन में एक-एक व्यक्ति की पार्टियां एक-एक व्यक्ति की पार्टियां और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जमगट करके और हमें हटाने का प्रयास करने का पूरा धिकार है मगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टियां एक ला चलो रहे और चलो एक ला अपने सुनाओ क्षेटर से और दिल्ली में आकर हो जाओ एक टे रहे किसलिए इकक्ते हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार्थ भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत किये हम लोगों में गए हैं हमने संगर्श किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी है और आज हमें आज हमें अकारण कड़करे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज़्यादा सीटे नहीं लिख सेके हम मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलना चाहिए राष्ट पती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सफलता नहीं मिली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सईयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस बाप को मत फुलिए मगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सईयोग देंगे या आपको आश्वा समझेना चाहते मगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जानता लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है शिडूल कास के टोटल मेंबर्स हैं 77 और उनमें से 29 मेंबर्स BJP के चलाने गए CPIM, CPIM के 5 मेंबर है CPI एक मेंबर है Congress 15 मेंबर है जनतादर 7 मेंबर है और सबसे जादा हमारे मेंबर है ज़नी बहर भी 35 स्टिसी में भी शेडूल ट्राइब में भी टोटल नमर अप्सीट इस 41 BJP 11 हमारा जनाधार नहीं है हमें लोगों का व्यापक समर्थन प्राप्त नहीं है अगर आप हमें हमें छोड़ कर सत्ता बना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाऊ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षें नहीं दिखाएज़े पहले तो पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित रेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाप कर सकेगी ये प्रश्ण वाचत चिन्ने हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़े और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले पहले चर्चा हुई थी कुछ शर्चे लगाई जा रहे पिर चर्चा हुई कि कॉडिनेट कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके भिला तो सदन नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नायाब के साथ ही हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संच्छाबल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि जो कारी हम अपने हाथ में लिया है वो जब तक राश्टी उज्जेश पूरा नहीं कर लेंगे तब तक विश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना चाथ पत्र राश्टी महोदय को देने जा रहा हूँ